आज की इस वीडियो में आपको BEL Bharat electronics limited की तरफ से न्यू वैकेंसी आई, जिसके बारे में आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। ये आपको गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के अंदर में आता है और मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के अंदर में आता है, रक्षा मंत्रालय के अंदर में नवरत्ना कंपनी है, पीएसयू है। तो जरूर से आप इसमें ट्राई कीजिएगा, अप्लाई कीजिएगा। अच्छी खासी अभी इसमें अपॉर्चुनिटी निकल करके आ रही है। इसमें जो टोटल पोस्ट की बात करें तो चार सौ सत्ताईस पोस्ट के लिए आपको ये वैकेंसी यहाँ पर देखने को मिले, चार सौ अट्ठाईस पोस्ट के लिए। और इसमें आपको फ्रेशर कैंडिडेट बिल्कुल एलिजिबल है, अप्लाई कर सकते हैं। और इसमें जो आपको सैलरी मिलने वाली है पचास हज़ार तक आपको इसमें सैलरी मिलने वाली है। तो जरूर से आप इसमें ट्राई कीजिएगा, अभी बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है इसके तरफ से निकल करके आ रही है। और इसमें बहुत सारे ब्रांच है, जो भी लीडिंग ब्रांच है सभी के लिए यहाँ पर वैकेंसी है। टोटल जो इसमें ब्रांच की बात करें तो इसमें करीब दस प्लस ब्रांच यहाँ पर दी गई है, जिसके लिए यहाँ पर वैकेंसी यहाँ पर निकली है। तो सभी लोग इसमें ट्राई कीजिएगा, अप्लाई कीजिएगा। सभी कुछ मैं आपको डिटेल्स में एक एक करके बताने वाला हूँ, कैसे इसको अप्लाई करना है, कौन कौन इसको अप्लाई कर सकता है। वीडियो के लास्ट में मैं आपको दिखा भी दूंगा इसको कैसे अप्लाई करना है, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखते रहिएगा। और अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो जरूर से एक लाइक कर दीजिए। और चैनल पर पहली बार विजिट करें, अभी तक Subscribe नहीं किया तो Subscribe करके बेल आइकन प्रेस करके ऑल सेलेक्ट जरूर से करके रखिएगा, ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँ तो उसकी जो नोटिफिकेशन है सबसे पहले आपको मिलेगी। और बहुत सारे ऐसे जॉब्स वैकेंसी आती है जिनका मैं वीडियो नहीं बना पाता हूँ, तो आपको हमारे Telegram चैनल पर मिल जाती है या व्हाट्सअप ग्रुप से मिल जाती है, तो जरूर से ज्वाइन होकर के रहिएगा। उसका जो लिंक है आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में या कमेंट सेक्शन के पिन कमेंट में दिया गया, वहाँ से ज्वाइन होकर के रहोगे तो वहाँ से आप अपडेट भी रहोगे और आपको वहाँ से हमसे कॉन्टैक्ट भी कर सकते हैं। अगर आपके मन में कोई कन्फ्यूजन डाउट क्वेरी है तो आप हमसे वहाँ पर पूछ सकते हैं। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देख सकते हैं ये इसका ऑफिशियल एडवर्टाइजमेंट नोटिस है और ये जो नोटिफिकेशन है आपको हमारे Telegram चैनल पर मिल जाएगा, तो Telegram चैनल से जरूर से ज्वाइन होकर के रहिएगा, वहाँ पर आपको सभी लेटेस्ट नोटिफिकेशन मिलती रहती है। ये जो वैकेंसी आ रही है भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड की तरफ से आ रही है और ये एक पीएसयू है, महारत्ना पीएसयू है, जो कि आता है मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के अंदर में, रक्षा मंत्रालय के अंदर में ये वैकेंसी आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल रही है। इसमें जो पहला पोस्ट है यहाँ पर प्रोजेक्ट इंजीनियर का पोस्ट है और दूसरा पोस्ट यहाँ पर ट्रेनी इंजीनियर का पोस्ट है, जिसमें यहाँ पर प्रोजेक्ट इंजीनियर का जो पोस्ट है इसमें टोटल पोस्ट यहाँ पर तीन सौ सत्ताईस पोस्ट के लिए वैकेंसी है और ट्रेनी इंजीनियर में यहाँ पर एक सौ एक पोस्ट के लिए वैकेंसी है। टोटल वैकेंसी की बात करें तो यहाँ पर चार सौ अट्ठाईस पोस्ट के लिए टोटल वैकेंसी है। आप लोग जरूर से इसमें ट्राई कर सकते हैं, अप्लाई कर सकते हैं। इसके लिए क्या क्वालिफिकेशन है, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, कितनी सैलरी मिलने वाली, सभी कुछ मैं आपको बारी बारी से डिटेल्स में बताने वाला हूँ। सबसे पहले मैं आपको ट्रेनी इंजीनियर की बता दूँ तो यहाँ पर देख सकते हैं फ्रेशर कैंडिडेट बिल्कुल एलिजिबल हैं, अप्लाई कर सकते हैं, कोई भी एक्सपीरियंस यहाँ पर नहीं मांगा गया है। और यहाँ पर जो ट्रेनी इंजीनियर का पोस्ट है इसमें इलेक्ट्रॉनिक्स एरोस्पेस इंजीनियरिंग में वैकेंसी है। अगर आप लोग बी बी टेक कर रखे हैं फोर ईयर का इंजीनियरिंग डिग्री रिलेवेंट डिसिप्लिन में, जो कि आप इलेक्ट्रॉनिक्स ब्रांच या एरोस्पेस इंजीनियरिंग में, तो यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। इसमें बिल्कुल यहाँ पर कोई भी एक्सपीरियंस जरूरी नहीं है, फ्री ऑफ कॉस्ट यहाँ पर फ्री, मतलब जो फ्रेशर कैंडिडेट है वो लोग यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे। और जो प्रोजेक्ट इंजीनियर का पोस्ट है इसमें यहाँ पर बहुत सारे ब्रांच हैं, जिसमें कि इलेक्ट्रॉनिक्स, मैकेनिकल, कंप्यूटर साइंस, उसके बाद electrical, chemical, aerospace engineering. Total post की बात करें तो यहाँ पर तीन सौ सत्ताईस है। और यहाँ पर आपको बात करें जो कौन कौन से ब्रांच में कितनी नंबर वैकेंसी है, तो इलेक्ट्रॉनिक्स में एक सौ चौंसठ वैकेंसी है, मैकेनिकल में एक सौ छह, कंप्यूटर साइंस में सैंतालीस, इलेक्ट्रिकल में सेवन, केमिकल में वन और एरोस्पेस में टू। टोटल तीन सौ सत्ताईस पोस्ट यहाँ पर हो गया। इसमें आप अगर बी बी टेक कर रखे हैं फोर ईयर का रेगुलर कोर्स तो आप इसमें अप्लाई कर पाएंगे। मिनिमम 55% मार्क्स से आप पास होने चाहिए। और अगर आप S C S T category में आते हैं तो आपके लिए कोई यहाँ पर कैटेगरी यहाँ पर नहीं रखा गया। इसमें जो है आपको मिनिमम दो ईयर का पोस्ट क्वालिफिकेशन एक्सपीरियंस आपके पास होना चाहिए। और इसमें आपको सैलरी ज़्यादा मिल रही है। यहाँ पर जो you are category है, ओ बी सी और ई डब्ल्यू एस और एस सी एस टी में इस तरीके से यहाँ पर रिजर्वेशन दिया गया है। और यहाँ पर पर मंथ सैलरी की बात करें तो फर्स्ट ईयर में फोर्टी थाउजेंड, सेकेंड ईयर में फोर्टी फाइव, थर्ड ईयर में फिफ्टी और फोर्थ ईयर में फिफ्टी फाइव थाउजेंड यहाँ पर पर मंथ आपको सैलरी दे रहे हैं। और जो ट्रेनिंग इंजीनियर का पोस्ट है इसमें फर्स्ट ईयर में थर्टी, सेकेंड ईयर में थर्टी फाइव और थर्ड ईयर में फोर्टी थाउजेंड पर मंथ आपको इसमें सैलरी मिलने वाली है। अब बात करते हैं यहाँ पर एज लिमिट की, तो एज लिमिट का जो कट ऑफ डेट है वहाँ पर एक चार दो हज़ार तेईस दिया गया है, जिसमें प्रोजेक्ट इंजीनियर का जो एज लिमिट है, the age limit should be not more than thirty two years. आपका जो एज है थर्टी टू से ज़्यादा नहीं होना चाहिए फॉर जनरल ई डब्ल्यू एस कैंडिडेट के लिए। और ट्रेनिंग इंजीनियर में आपका ट्वेंटी एट ईयर्स यहाँ पर रखा गया। लेकिन अगर आपका एज जो है अपर एज लिमिट से भी ज़्यादा है तो उस केस में आपको यहाँ पर रिलैक्सेशन देखने के लिए मिल जाएगा, जो कि ओबीसी कैटेगरी के लिए थ्री ईयर का, एससी एसटी कैटेगरी के लिए फाइव ईयर्स का यहाँ पर आपको रिलैक्सेशन देखने के लिए मिल जाएगा। और जो पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट है, जो विकलांग फिजिकली हैंडीकैप्ड, उन लोगों को यहाँ पर टेन ईयर का रिलैक्सेशन देखने के लिए मिल जाएगा एज में। अब बात करते हैं यहाँ पर जो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन है, तो इसमें प्रोजेक्ट इंजीनियर के पोस्ट पे बी बी टेक वाले यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। ब्रांच आपका electronics, mechanical, computer science, electrical, chemical engineering और एरो स्पेस इंजीनियरिंग वाले अप्लाई कर सकते हैं। जबकि ट्रेनिंग इंजीनियर के पोस्ट पे यहाँ पर अगर आप बी बी टेक कर रखे हैं इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग में या एरो स्पेस इंजीनियरिंग में तो यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर जो डिसिप्लिन या ब्रांच की बात करें तो यहाँ पर देख सकते हैं इलेक्ट्रॉनिक्स में ये सभी वाले भी अप्लाई कर सकते हैं, जैसे कि electronics and communication, electronics and telecommunication, उसके बाद टेली कम्युनिकेशन। मैकेनिकल में ओनली मैकेनिकल वाले अप्लाई कर सकते हैं। कंप्यूटर साइंस में computer science, computer science and engineering और कंप्यूटर साइंस इंजीनियरिंग ये सभी अप्लाई कर सकते हैं। केमिकल में केमिकल इंजीनियरिंग और इलेक्ट्रिकल में इलेक्ट्रिकल और ट्रिपल ई वाले अप्लाई कर सकते हैं। और एरो स्पेस में एरोनॉटिकल इंजीनियरिंग या एरो स्पेस इंजीनियरिंग, तो ये सभी डिसिप्लिन वाले अभी इसमें अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप इनसे बी बी टेक कर रखें तो आप इसमें अप्लाई कर पाएंगे। उसके बाद यहाँ पर नोट में करके लिखा गया कि for all the post indicated the candidate should have qualified from A I C T E या यू जी सी से अप्रूव्ड कॉलेज या इंस्टीट्यूट से या रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी से आप पास होने चाहिए, तभी आप इसमें एलिजिबल हैं, अदरवाइज आपका रिजेक्ट कर दिया जाएगा। उसके बाद यहाँ पर जो पोस्ट क्वालिफिकेशन एक्सपीरियंस है एक चार दो हज़ार तेईस के अनुसार से प्रोजेक्ट इंजीनियर के लिए यहाँ पर मिनिमम दो ईयर का रखा गया, जबकि ट्रेनिंग इंजीनियर के लिए यहाँ पर नील रखा गया, यानी कि बिल्कुल फ्रेशर कैंडिडेट इसमें एलिजिबल हैं, अप्लाई कर सकते हैं। अब बात करते हैं यहाँ पर सिलेक्शन प्रोसेस क्या रहने वाली है। तो सिलेक्शन प्रोसेस इसमें इस तरीके से होगी कि जितने भी नंबर ऑफ कैंडिडेट इसमें अप्लाई करेंगे उन लोगों को शॉर्टलिस्ट करेगा। शॉर्टलिस्ट यहाँ पर रिटन टेस्ट के आधार पर करेगा, जो कि 85 मार्क्स का होगा। 85 मार्क्स, उसके बाद आपका जो भी कैंडिडेट शॉर्टलिस्ट होंगे उन लोगों का 15 मार्क्स का इंटरव्यू होगा।
इसमें इंटरव्यू में one is to five ratio में कैंडिडेट को बुलाया जाएगा। तो इसकी इसी के आधार पर जो भी कैंडिडेट शॉर्टलिस्ट होंगे उनका इंटरव्यू होगा। इंटरव्यू में जो भी कैंडिडेट अच्छा परफॉर्म करोगे तो उनका इसमें सिलेक्शन होगा। यहाँ पर जो the place of written test and interview will be in Bengaluru only, तो आपका जिसमें रिटन टेस्ट है या इसका इंटरव्यू है बेंगलुरु में रहने वाली है। कैसे इसको अप्लाई करना है, तो यहाँ पर अप्लाई का लिंक दिया गया है, प्रोसीजर भी दिया गया है। तो यहाँ पर how to apply में सभी कुछ आप पढ़ सकते हैं और मैं डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दे दूंगा इसको कैसे अप्लाई करना है, उस लिंक पर क्लिक करके डायरेक्टली अप्लाई कर सकते हैं। The last date for submit of online application is अठारह पाँच दो हज़ार तेईस। तो इस डेट से पहले अठारह मई दो हज़ार तेईस से पहले जरूर से इसको अप्लाई कर लीजिएगा। अप्लाई करने का जो लिंक है यहीं पर दिया गया है, जैसे आप इस पर क्लिक करोगे तो जहाँ से ये अप्लाई होता है वहाँ पर आप लोग रिडायरेक्ट हो जाओगे। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिलेगा, उस अप्लाई वाले लिंक पर जैसे क्लिक करोगे तो यहाँ पर आप आ जाओगे। यहाँ पर आने के बाद देख सकते हैं यहाँ पर प्रोजेक्ट इंजीनियर और ट्रेनिंग इंजीनियर जिसमें आप एलिजिबल हैं अप्लाई करना चाहते हैं तो यहाँ पर कर सकते हैं। जैसे इनकेस अगर आपके पास एक्सपीरियंस नहीं है तो आप इसमें अप्लाई कीजिए, और अगर आपके पास एक्सपीरियंस है तो आप इसमें अप्लाई कीजिए प्रोजेक्ट इंजीनियर के पोस्ट में। तो यहाँ पर आप क्लिक करके आप देख सकते हैं इसका लास्ट डेट कब तक है। फ्रेश कैंडिडेट हैं तो पहले यहाँ पर क्रिएट करिए, अपना आईडी बनाइए, और अगर आप पहले से किए हैं इसमें रजिस्ट्रेशन तो आप लॉगिन कीजिए। यहाँ पर आपको अपना नाम, डेट ऑफ बर्थ, उसके बाद यहाँ पर जो भी री इंटर डेट ऑफ बर्थ, उसके बाद किस पोस्ट के लिए आप अप्लाई करना चाह रहे हैं, डिसिप्लिन क्या है, ईमेल आईडी क्या है, री इंटर ईमेल आईडी और एक पासवर्ड यहाँ पर अपने मन से आपको सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर आपको इसमें यस कर देना है और सबमिट वाले ऑप्शन पर क्लिक करके आप इसको सबमिट कर सकते हैं। तो ये आपका रजिस्ट्रेशन हो जाएगा। रजिस्ट्रेशन जैसे ही कंप्लीट होगा तो फिर से आप लोग यहाँ पर आके आप लॉगिन वाले ऑप्शन पर क्लिक कीजिएगा। लॉगिन वाले ऑप्शन पर अपना ईमेल आईडी और जो पोस्ट के लिए आप अप्लाई किए हैं और यहाँ पर पासवर्ड सेलेक्ट करके सबमिट कीजिएगा। तो यहाँ से आप लॉगिन कर लीजिएगा। उसके बाद जो भी सारा डिटेल्स था सभी कुछ फिल करके इस फॉर्म को कम्प्लीटली फिल कर सकते हैं। तो ये था इसका डिटेल्ड एडवर्टाइजमेंट नोटिस, और जो कुछ इन्फॉर्मेशन बच गए वो भी मैं आपको बता देता हूँ। तो यहाँ पर एप्लीकेशन फ़ी कितने पे करने होंगे आपको, तो एप्लीकेशन फ़ी प्रोजेक्ट इंजीनियर के पोस्ट पे 400 प्लस 18% जीएसटी, और जो ट्रेनिंग इंजीनियर का पोस्ट है 150 प्लस 18% जीएसटी। और जो कैंडिडेट इसमें S C, S T, P W D से कैटेगरी से आते हैं उन लोगों को इसमें एग्जाम्स किया गया है, आपको इसमें एग्जाम्पशंस दिया गया है, तो इसमें आपको कोई भी एप्लीकेशन फ़ी पे नहीं करना है एस सी, एस टी और पी डब्ल्यू डी कैंडिडेट को ओनली। और जो बच गए उन लोगों को यहाँ पर ये एप्लीकेशन फ़ी आपको पे करना होगा। S P application fee S B I collect के माध्यम से होगा पे, तो एस बी आई कलेक्ट के माध्यम से आपको पे करना होगा। तो आप इसके उसका भी लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जैसे आपको उस पर क्लिक करोगे तो आप एप्ली जो एप्लीकेशन फ़ी है उसको पे कर सकते हैं। जनरल में इंस्ट्रक्शंस में यहाँ पर देख सकते हैं, only Indian nationals can apply for this post. तो जो ऑल इंडियन से सिटीजन्स है वही लोग इसमें अप्लाई कर सकते हैं। आप कहीं भी से बिलोंग करते हैं, किसी भी स्टेट से बिलोंग करते हैं, ज़रूर से आप इसमें एलिजिबल हैं, अप्लाई कर सकते हैं। और इस वैकेंसी को अप्लाई करने का जो लास्ट डेट है एटीन ऑफ मई 2023 इसका लास्ट डेट है। इस डेट से पहले ज़रूर से इसको अप्लाई कर लीजिएगा।
तो I hope आप इसको समझे होंगे। जो भी मैंने इन्फॉर्मेशन था मैंने आपको बता दिया। फिर भी अगर आपके मन में कोई कन्फ्यूजन डाउट क्वेरी रह गया होगा तो नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए शुक्रिया और थैंक यू। वीडियो को जरूर से लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा और कमेंट सेक्शन में जो भी आपका ब्रांच है, कौन ब्रांच से आप डिप्लोमा किए हैं, कौन ब्रांच से बी बी टेक किए हैं या कौन से ट्रेड से आई टी आई किए हैं, कमेंट सेक्शन में जरूर से बताइएगा ताकि आने वाले जो वीडियोज़ होंगे आपसे रिलेवेंट आपको देखने के लिए मिलेगी।